नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। जैसे कि आपको पता है कि Uttar Pradesh स्पेशल क्लास जो है हमारी प्रतिदिन शाम को सात बजे आपको मिलती है और उसमें हमारी कंटिन्यू क्लासें चल रही हैं। और आज जो है हमारा रेल परिवहन का कुछ टॉपिक बच रहा था तो उसको आज कंप्लीट करने वाले हैं और साथ ही साथ जो है हम जल परिवहन के बारे में भी आप, आपको बताने वाले हैं, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि बच्चों को जो है कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं जो हाइड होते हैं टॉपिक, परंतु वो उनको नहीं पढ़ पाते और एग्जाम में जब क्वेश्चन आता है तो वहाँ से बहुत क्वेश्चन आते हैं और बच्चे फिर भूल जाते हैं। जैसे मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा कि भारतीय रेल जो है चौड़ाई के आधार पर जो भारतीय रेल होती है वो कितने गेज पर अपनी रेल का, रेलवे लाइन का निर्माण करती है, तो ये क्वेश्चन कई बार आता है तो बच्चों को यही नहीं पता चलता कि बोला क्या गया है एग्जामिनर के द्वारा। ठीक है, अगर बात करें Uttar Pradesh का सबसे बड़ा, अगर हम बात करें Uttar Pradesh का सबसे बड़ा जो है वो रेलवे प्लेटफॉर्म जो है वो कौन सा है, तो आपका गोरखपुर है। ठीक है, जबकि भारत और विश्व का सबसे बड़ा जो प्लेटफॉर्म है वो कौन सा है, तो ये वाला क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा आता है। तो ये वो क्या है आपका, आपका वो है हुबली और रेलवे स्टेशन जो है वो हुबली जो है आपका सबसे बड़ा है। क्यों? क्योंकि जब पहले बच्चों को गोरखपुर ही पता हुआ करता था, परंतु अब जो है वो कुछ अलग हो गया है, कुछ चीज़ें अपडेटेड हो चुकी हैं, कुछ नई हो चुकी हैं। फिर साथ ही साथ अगर हम बात करें भारत का सबसे बड़ा जो है यूपी का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन जो है वो कौन सा है, सॉरी भारत का जो सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है वो कौन सा है, खड़गपुर है। जबकि भारत में सर्वाधिक प्लेटफॉर्म वाला जो आ, मतलब स्टेशन है वो कौन सा है, वो हावड़ा है। तो ये जो क्वेश्चन होते हैं ना ऐसे कुछ, ये क्वेश्चन बहुत ही मतलब बढ़िया क्वेश्चन होते हैं, पर बच्चे जो है इसको तैयार नहीं कर पाते। तो मैं यहाँ बताना चाह रहा हूँ कि रेल परिवहन की हम बात कर रहे हैं। जैसा आपको पता है कि सबसे पहली रेल, सबसे पहली रेल कहाँ पर चली थी, मद्रास में। कुछ चीज़ों को रिकॉल करेंगे हम। तो मद्रास में चली थी ये, मगर ये मद्रास में कब चली थी, अट्ठारह सौ सैंतीस में चली थी, अट्ठारह सौ सैंतीस में चली थी। और कहाँ पर चली थी, हिल क्षेत्र में चली थी, हिल एरिया में चली थी, हिल एरिया में ये चली थी, समझ गए नहीं। जबकि ये हिल एरिया था, जबकि भारत में सबसे पहले, सबसे पहले जो रेल चली वो कब चली थी, वो I think चौबीस अप्रैल को चली थी, चौबीस अप्रैल या उन्नीस अप्रैल जो भी हो उसको देख लेना, मगर अट्ठारह सौ तिरपन को चली थी मुंबई से थाने के बीच। कब चली थी, मुंबई से, मुंबई से थाने के बीच चली थी, मुंबई से थाने के बीच, दोनों ही जो है मुंबई में। और यहाँ कितनी चली थी, वो चौंतीस किलोमीटर यहाँ पर चली थी। ठीक है, यहाँ से ये क्वेश्चन आ जाता है कितने यात्री थे, कितनी तोपों की सलामी थी, वो हम इससे पहले क्लास में करा चुके हैं आपको। ठीक है, अब यहाँ पर एक जिक्र आ जाता है भारत में, सॉरी यूपी में, यूपी में, यूपी में सबसे पहले, सबसे पहले जो रेल चली वो कब चली, वो रेल कब चली, तो वो चली अट्ठारह सौ उनसठ में I think, अट्ठारह सौ उनसठ में चली थी। कब चली थी? अट्ठारह सौ उनसठ में चली थी और प्रयागराज से कानपुर के बीच। ठीक है, कहाँ से कहाँ तक नहीं चली थी? प्रयागराज से, प्रयागराज से कानपुर के बीच ये चली थी। ठीक है भाई, तो ये चीज़ें पता होती हैं, प्रयागराज से कानपुर के बीच चली थी। फिर भारतीय रेलवे को कितने मंडलों में बांटा गया है तो ये हमें पता होना चाहिए। तो कितने मंडल हैं भारतीय रेलवे के, ठीक है, जोन कितने हैं, तो जोन मंडल इसमें आ जाएगा तो आपके अट्ठारह जोन मंडल हैं। कितने? अट्ठारह जोन मंडल हैं। अट्ठारहवां जोन मंडल है भारतीय रेलवे का, वो आपका कौन सा है? विशाखापत्तनम जो है वो अट्ठारहवां रेल मंडल है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि अट्ठारहवां जो जोन है, रेलवे जोन है, वो कौन सा है। बच्चों को यही नहीं पता होता अट्ठारह होता, सत्रहवां कौन सा है ये नहीं पता होता। तो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ सत्रहवां जो है वो है कोलकाता मेट्रो। कौन सा है? कोलकाता, कोलकाता मेट्रो। ठीक है, कोलकाता मेट्रो जो है वो कौन सा है? सत्रहवां रेलवे जोन है। जबकि अट्ठारहवां जो है विशाखापत्तनम, विशाखापत्तनम, विशाखापत्तनम जो है वो कौन सा है? अट्ठारहवां है। तटीय, दक्षिण तटीय रेलवे का, दक्षिण तटीय रेलवे का मुख्यालय जो है वो कहाँ पर? विशाखापत्तनम में है। यहाँ से भी क्वेश्चन याद रखना है। फिर साथ ही साथ अगर हम बात करें तो भारतीय रेल, भारतीय, भारतीय रेल, ठीक है, क्या है? भारतीय रेल जो है वो आपकी अर्थव्यवस्था में, अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। और किसमें? माल ढुलाई में, माल ढुलाई में, माल ढुलाई में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। साथ ही साथ अगर हम इससे आगे बात करना चाहते हैं, अगर इससे बात करना चाहते हैं तो देखिए सबसे पहले मेट्रो की अगर हम बात करें, अब हमने भारतीय मेट्रो को भी कल देखा था, तो मेट्रो सेवा के बारे में हमने बात करी थी। तो क्या है मेट्रो सेवा में? सबसे पहली मेट्रो जो चली थी वो कहाँ पर चली थी? वो चली थी कोलकाता, कोलकाता चली थी बच्चा। और कब चली थी? अट्ठारह सौ चौवन, अट्ठारह सौ चौरासी शायद, I think अट्ठारह सौ छियासी शायद, दो हज़ार में चली थी वहाँ पर, उन्नीस सौ थी शायद, उन्नीस सौ छियासी या चौरासी, चौरासी, उन्नीस सौ चौरासी में चली थी। ठीक है, थोड़ा कन्फ्यूजन हो गया था, कई सारी डेटा याद आ रही थी। तो उन्नीस सौ चौरासी को चली थी कहाँ पर? कोलकाता में। इसी के साथ जो दूसरे नंबर पर चली वो कहाँ चली? वो दिल्ली में चली। ठीक है, हम दिल्ली मेट्रो को ज़्यादा जानते हैं, और ये कब चली थी? दो हज़ार, दो हज़ार दो में। फिर एक और हम जानते हैं ज़्यादातर लखनऊ, लखनऊ मेट्रो को हम जानते हैं। तो ये, ये क्या थी आपकी? दो हज़ार सोलह। कब चली? दो हज़ार सोलह। विश्व में, ये भी क्वेश्चन अच्छा है, विश्व में carbon, carbon, carbon dating, carbon dating पुरस्कार कार्बन डेटिंग पुरस्कार जो है वो किसने जीता है? वो दिल्ली मेट्रो ने जीता है। किसने जीता है? दिल्ली मेट्रो ने। क्यों? क्योंकि जब से दिल्ली मेट्रो की सेवा शुरू की गई दिल्ली में, जब से क्या था कि दिल्ली में जो है कार्बन की मात्रा जो है बहुत ज़्यादा कम हो गई थी। कार्बन की मात्रा क्या हो गई थी? बहुत ज़्यादा कम हो गई थी, इस वजह से। ठीक है, अगर हम बात करें तो सबसे बड़ा जो नेटवर्क है भारत में, भारत में जो मेट्रो रेल का नेटवर्क है, मेट्रो रेल का जो नेटवर्क है वो नंबर एक पर जो है वो दिल्ली है। कौन सा नंबर एक पर दिल्ली है? दूसरा जो है निम्मा, निम्मा कहाँ पर है? बेंगलोर, बेंगलुरु। ठीक है, इतना याद रख लेना और ज़्यादा नहीं, दो याद रखो, पहला और दूसरा, और कुछ नहीं। ठीक है, अगर बात करते हैं यहाँ पर मेट्रो की, तो विश्व में जो है, विश्व में मेट्रो सेवा में, मेट्रो सेवा में जो स्थान है वो भारत का जो है वो कौन सा है? चौथा स्थान है। पहले पर चीन है, दूसरे पर जो है वो अमेरिका है, दूसरे पर अमेरिका है, तीसरे पर अगर हम बात करें तो दक्षिण कोरिया है, दक्षिण कोरिया है, और चौथे पर अगर हम बात करें तो कौन है? भारत है। चौथे पर भारत है। तो ये चार हैं। अगर हम बात करें चौथे नंबर भारत है। भारत में मेट्रो का सहयोग यानी दिल्ली मेट्रो, दिल्ली मेट्रो में सहयोग, सहयोग जो किया था वो किसने किया था? वो किया था दक्षिण कोरिया ने, दक्षिण कोरिया ने। और इसमें श्रीधरन, श्रीधरन जिसे हम कहते हैं ई श्रीधरन, ई श्रीधरन को क्या कहा जाता है? मेट्रो मैन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मेट्रो मैन कहा जाता है। तो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है मेट्रो मैन के नाम से किसे जाना जाता है। तो ये लगभग कल की बात हो गई थी। ठीक है, अब यहाँ पर आगे आज जो हम शुरू करने वाले हैं वो बात शुरू करने वाले हैं वह हमारा रेलवे सेवा आयोग के मुख्यालय जो है, यानी रेलवे सेवा आयोग के जो है वो मुख्यालय कहाँ है, हेडक्वार्टर कहाँ पर है। ठीक है, रेलवे सेवा आयोग हेडक्वार्टर ये कहाँ पर है, एग्जाम में पता होना चाहिए। कुछ ऐसे हैं, अब हमारे कितने पाँच हैं। अगर हम बात करें उत्तर पूर्व कहाँ पर है, इलाहाबाद। हमारा कौन सा है? अगर हम बात करें तो उत्तर पूर्व, ठीक है, यानी कि उत्तर पूर्व जो है, उत्तर पूर्व इस तरीके से पूछा सकता है उत्तर पूर्व। तो उत्तर पूर्व जो है वो कहाँ पर है? इलाहाबाद में। ठीक है, ये कहाँ पर है? इलाहाबाद। इलाहाबाद भैया ये जोन से अलग होते हैं, ये जोन से अलग होते हैं। कभी आप सोचो अट्ठारह जोन में यही आ जाते हैं। ठीक है, मध्य वाला जो होता है वो भोपाल होता है। यहाँ पर कौन सा होता है मध्य में? भोपाल होता है। कैसा होता है? भोपाल। मध्य में कौन सा होता है? भोपाल होता है। दक्षिण में जो है चेन्नई है। दक्षिण में जो है वो क्या है? दक्षिण में चेन्नई। क्या है दक्षिण में? चेन्नई। तो तीन हो चुके हैं, एक दो तीन, ठीक है, तीन हो चुके हैं। अगर हम बात करें आपका पश्चिम में जो है वो कौन है? पश्चिम में, पश्चिम में आपका जो हो जाएगा वो हो जाएगा पश्चिम, पूर्व में तो कोलकाता हो जाएगा और पश्चिम में मुंबई। ठीक है, तो पश्चिम में क्या हो जाएगा आपका? मुंबई।
मुंबई हो जाएगा और पूर्व में जो है आपका कोलकाता हो जाएगा। पूर्व में क्या हो जाएगा? कोलकाता, कोलकाता। तो ये हैं आपके क्या रेलवे सेवा आयोग के हेडक्वार्टर। उत्तर रेलवे को जो है, उत्तर रेलवे को कवर कौन करता है? इलाहाबाद ही कवर करता है। उत्तर रेलवे को जो कवर करता है वो कौन करता है? इलाहाबाद ही कवर करता है। इतनी बात याद रखना है बस, इससे ज़्यादा मत याद रखो। अब हम बात करने वाले हैं नोट इन पॉइंट में। अगर कल भी हम नोट इन पॉइंट दिखा रहे थे तो आज भी हम नोट पॉइंट दिखाएंगे। नोट इन पॉइंट यानी कि जो भारतीय रेलवे और उत्तर, Uttar Pradesh रेलवे से सबसे ज़्यादा निचोड़ है क्वेश्चन, वही हम बात कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा जो ट्रेन आवागमन होती हैं वो कहाँ होती है? कानपुर में होती है। यानी कि सबसे पहली बात यह है, सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा ट्रेन, ट्रेनों का आवागमन, आवागमन कहाँ पर होता है? कानपुर में। ठीक है, सबसे ज़्यादा ट्रेनों का आवागमन जो होता है कहाँ पर होता है? कानपुर में होता है। और कितना होता है? लगभग ऐसा मान के चलिए तीन सौ से अधिक, तीन सौ से अधिक। कितना होता है? तीन सौ से अधिक होता है। ये बात माइंड करके रखिए, तीन सौ से अधिक होता है। ठीक है, विश्व का सबसे पुराना भाप इंजन, यानी विश्व का सबसे पुराना, दूसरा पॉइंट, विश्व का सबसे पुराना भाप इंजन, भाप इंजन, भाप इंजन, ठीक है, कौन है? फेरी क्वीन। कौन सा है? फेरी क्वीन। एग्जाम में आ जाता है ये फेरी क्वीन, ऐसा आता फेरी क्वीन है, फेरी क्वीन है तो क्या है? एक भाप इंजन है। फेरी क्वीन क्या है? एक भाप इंजन, ऐसा क्वेश्चन आता है। ठीक है, विश्व में पहली रेल, यानी कि विश्व में, विश्व में पहली रेल, विश्व में पहली रेल कहाँ चली थी? वो चली थी इंग्लैंड में। ठीक है, इंग्लैंड में चली थी कब? अट्ठारह सौ पच्चीस को चली थी। ठीक है, विश्व में पहली जो ट्रेन चली थी वो अट्ठारह सौ पच्चीस में चली थी। पाकिस्तान व भारत के बीच में चलने वाली जो है एक तो थार है और एक समझौता है। ठीक है, भारत और पाकिस्तान के बीच में चलने वाली ट्रेन का नाम क्या है? भारत व पाकिस्तान के बीच जो चलने वाली ट्रेन है, चलने वाली जो ट्रेन है वो कौन कौन सी है? एक तो थार है, कौन सी है? एक तो थार है और वह समझौता, कौन सी है? समझौता, समझौता एक्सप्रेस। ठीक है, थार एक्सप्रेस और समझौता एक्सप्रेस। ठीक है, आ रही बात समझ में?
क्या हो जाएगी? समझौता, समझौता एक्सप्रेस और थार एक्सप्रेस हो जाएगी। मुन्नी को जानते हो? मुन्नी को, हाँ भाई मुन्नी को जानते हो? बजरंगी भाईजान में मुन्नी, ठीक है, वो इसी स्टेशन से, इसी ट्रेन से निकली थी। किससे? समझौते से। समझौता ट्रेन में थी, उसकी मम्मी जी चढ़ गई थी, वो नहीं चढ़ी थी, उसकी बच्ची वहीं रह गई थी, ठीक है। अब उसी के चक्कर में जो है तुम देख लो पूरी पिक्चर बन गई मुन्नी को घर पहुंचने के चक्कर में। बस एक गलती, थोड़ी देर और रोक लेते। अब एक बात तो बताओ, फिल्म तो बनानी थी, अरे फिल्म ही तो बनानी थी, जब पता है कि बच्ची रह गई है तो सीधी बात है ट्रेन की चैन खींच देती। वहाँ किसी ने गौर करी क्या? नहीं ना। ऐसी वो है डी डी एल जे। अरे काजोल को भागने की भागने की क्यों ज़रूरत थी, जब पता है <laughs> कि शाहरुख खान को कि भाई ट्रेन में चैन है, वो ट्रेन चल रही है, वो तो ज़बरदस्ती भगा रहा है और ट्रेन की चैन भी खींच सकता था। मगर क्या है, आज भी वही बात है कि जा सिमरन जा जी ले अपनी ज़िंदगी, समझ गए नहीं? मगर भाई चैन खींच सकते थे, नहीं खींच सकते थे? तो इसलिए कहते हैं प्यार अंधा होता है। देख लो अंधा ही था, उसे दोनों जगह नहीं दिखा, उधर माँ को बेटी के प्यार में नहीं दिखा, उधर जो है राहुल को सिमरन के चक्कर में नहीं दिखा, भगाए रहे हैं दोनों को, ठीक है। जबकि कॉमन सेंस है, जब एक बात है ट्रेन चल रही है और तुम्हें पता कोई हमारा सामान छूट रहा है, कोई हमारा कैंडिडेट छूट रहा है, हमारे साथ छूट रहा है, तो चैन खींच दो, क्या दिक्कत है, ठीक है, ट्रेन रुक जाएगी जब वो तो स्टेशन से अभी शुरू हुई है। मगर नहीं, वो पिक्चर थी, हाथ कर दिया ऐसे ही, बस पकड़ रहा है और आप उसी फीलिंग में जो हो मनमोहित हो रहे हो, ओ हो हो, समझ गए नहीं? तो चलिए कोई बात नहीं। भारतीय रेलवे को जो है, भारतीय रेलवे का जो बजट है को सामान्य बजट से कब अलग किया गया था, ये क्वेश्चन आ सकता है। भारतीय भारतीय रेलवे भारतीय रेलवे का बजट, भारतीय रेलवे का बजट सामान्य बजट से, सामान्य बजट से अलग जो किया गया वो कब किया गया? वो उन्नीस सौ उन्नीस सौ पच्चीस में किया गया, अलग किया गया 1925 में। ये मोस्ट है। तो सबसे पहली बात आ जाएगी, सबसे ज़्यादा ट्रेनों का आवागमन जो होता है वो कहाँ होता है? कानपुर में होता है, तीन सौ से अधिक होती हैं। विश्व का सबसे विश्व का सबसे पुराना जो है वो भाप इंजन जो है वो कौन सा है आपका? वो आपका फेरी क्वीन, ठीक है। आगे आता है विश्व का सबसे पहले, यानी कि कहाँ चली थी? इंग्लैंड में चली थी अठारह सौ पच्चीस। अब भारत और पाकिस्तान के बीच चलने वाली जो है एक तो थार है और एक समझौता है। वहीं पर भारतीय रे, रेलवे का बजट जो है, बजट किससे, आम बजट से जो है कब अलग कर दिया गया था? वो 1925 में अलग कर दिया गया था। इसके आगे देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड क्या है, ठीक है। अब एक आता है आपका सबसे पहला कि भारत में प्रथम विद्युत रेल इंजन कब बनी, यानी कि विद्युत इंजन भारत में प्रथम विद्युत इंजन कब बना? ये क्वेश्चन बहुत आता है एग्जाम में, बहुत ज़्यादा आता है। तो ये कब चला था? सबसे पहले उन्नीस सौ इकहत्तर में। कब बना था? उन्नीस सौ इकहत्तर में। तो आपका आ जाएगा उन्नीस सौ इकहत्तर, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उन्नीस सौ इकहत्तर में। अगर हम बात करें इंटीग्रेटेड, एक आता क्वेश्चन इंटीग्रेटेड कोच फैक्ट्री कहाँ पर है? चेन्नई में। तो कहाँ पर है integrated coach factory? Integrated, integrated coach factory कहाँ पर है? कोच फैक्ट्री ये कहाँ पर है? चेन्नई। कहाँ पर है? चेन्नई में। इंटीग्रेटेड, ये तो खूब आता है क्वेश्चन, इसे तो थ्री स्टार वाला मान लो, थ्री स्टार वाला क्वेश्चन है ये, ठीक है, थ्री स्टार वाला क्वेश्चन है ये, समझ लीजिए, ठीक है। इंटीग्रेटेड कोच फैक्ट्री कहाँ पर है, ये जरूर आती है। फिर एक और आती है रेलवे कोच फैक्ट्री, क्या आती है? Railway coach factory, railway coach factory कहाँ पर? कपूरथला। कहाँ पर है? कपूरथला। कपूरथला कहाँ है? कपूरथला सबसे पहले हुसैनपुर, हाँ हुसैनपुर कहाँ पर है? बिहार में, ठीक है। तो कहाँ पर है? हुसैनपुर, हुसैनपुर, हुसैनपुर कहाँ पर है? बिहार में, ठीक है भाई, यहाँ पर है ये, ठीक है। तो इंटीग्रेटेड कोच फैक्ट्री चेन्नई आ जाएगी, रेलवे कोच फैक्ट्री जो आ जाएगी आपकी कहाँ पर? हुसैनपुर में आ जाएगी, यानी कपूरथला में। कोंकण रेलवे, कोंकण रेलवे मार्ग जो है वो कहाँ है? सबसे एग्जाम में क्वेश्चन यही आता है, कोंकण रेलवे। तो कोंकण रेलवे जो है पश्चिमी घाट, कहाँ से? पश्चिमी घाट से गुजरता है। कोंकण रेलवे कहाँ पर? पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट से गुजरता है, पश्चिमी घाट से गुजरता है, ये भी मोस्ट हो जाएगा, ठीक है, पश्चिमी घाट से गुजरता है। अगर बात करें भारतीय रेलवे के मार्ग जो है, उनके कुल मार्ग जो है, तो इसमें पैंतालीस प्रतिशत विद्युतीकृत हो चुके हैं। तो भारतीय रेलवे के जो कुल मार्ग हैं, कुल मार्ग हैं का पच्चीस प्रतिशत जो है क्या हो चुके हैं, पच्चीस पैंतालीस, क्योंकि पश्चिम रेलवे जो है, उत्तर रेलवे जो है वो तो कंप्लीट हो चुका है, समझ गए नहीं, जो पश्चिमी रेलवे है तो इसका कितना है, पच्चीस का कंप्लीट हो चुका है, तो पैंतालीस प्रतिशत हो जाएगा। पैंतालीस प्रतिशत क्या है, विद्युती, विद्युतीकृत। बस इतना याद रखो, क्योंकि पूरी तरीके से विद्युतीकृत हुआ पश्चिमी रेलवे हो गया है, पश्चिमी रेलवे जो है पूरी तरीके से विद्युतीकृत हो चुका है, ठीक है। अगर हम बात करें तो ठीक है, अगर हम यहाँ पर एक और बात समझेंगे, अगर यहाँ पर एक क्वेश्चन आ जाता है कि भारत का विस्तार जो है अंतिम अंतिम में, अंतिम अंतिम क्या है, तो देखिए मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, ये है आपका भारत। सबसे पश्चिमी जो स्टेशन है भारत में वो है ओखा, सबसे पश्चिमी जो है ओखा स्टेशन है गुजरात में। तो कौन सा है? ओखा स्टेशन है।
ओखा स्टेशन, और कहाँ पर है ये? गुजरात में। ठीक है, कहाँ पर है? गुजरात में। सबसे नीचे की बात करें दक्षिण में तो कन्याकुमारी। सबसे दक्षिण की बात करें तो कौन है? कन्याकुमारी। कहाँ पर है ये? ये तमिलनाडु, तमिलनाडु। ठीक है, सबसे उत्तर की अगर हम बात करें तो बारामूला कहाँ पर है? बारामूला जम्मू के, बारामूला यूके। बारामूला कहाँ पर है? यूके। बारामूला, बारामूला कहाँ पर है? यूके। ठीक है, सबसे उत्तर में। और सबसे पूरब में जो है वो आपका है लीडो, असम में। कौन सा है पूर्व में? लीडो। लीडो जो है वो कहाँ पर है? असम। तो ये आपको हमने बता दिया विस्तार, इससे आगे कुछ नहीं है। यानी कि गुजरात का ओखा स्टेशन जो है वो अंतिम है, पश्चिम में बारामूला जो है वो अंतिम है, सॉरी उत्तर में, दक्षिण में जो है कन्याकुमारी है वो अंतिम है, पूर्व में अगर हम बात करें तो लीडो जो है वो सबसे अंतिम है असम का। ठीक है, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं पूछ सकता है। अब बात करते हैं भारत में रेलवे मार्ग की। अब बात जो करने वाले हैं भारत में रेल रेलवे मार्ग की बात करने वाले हैं। भारत में रेलवे मार्ग तो पता है तीन प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के। एक तो होता है बड़ी बड़ी लाइन बोल देते हैं या बड़ी गेज, बड़ा गेज। ये एक होता है मीटर गेज, मीटर गेज, ठीक है। एक होता है narrow gauge, narrow gauge, narrow gauge. इसका मतलब समझ रहे हो? इसका मतलब ये है कि दो पटरियों के बीच की दूरी, दो पटरियों के बीच की, मान लीजिए एक पटरी ये बिछ रही है, एक पटरी भी, तो इसके बीच की दूरी कितनी है, इसके बीच की दूरी ये कितनी है, ये पटरी है इस तरीके से, तो ये बीच की दूरी क्या है, ऐसे स्लीपर लगे होते हैं, तो ये जो है ये क्या है, कितना है ये। तो जो बड़ी लाइन होती है ये सबसे ज़्यादा है यहाँ पर, इसकी जो है एक पॉइंट छः सात, एक पॉइंट छः सात छः है, कितनी है, एक पॉइंट एक पॉइंट छः सात छः मीटर, ये मीटर में है। इसकी जो है वो कितनी है, एक मीटर, कितनी है, एक मीटर। इसकी जो पॉइंट सिक्स वन मीटर, ये इनकी लंबाई है, मतलब चौड़ाई है, ये इनकी चौड़ाई है। बड़ी लाइन में एक पॉइंट छः सात छः हो जाती है और मीटर गेज में जो होती है एक मीटर हो जाती है, नैनो गेज में जो है वो कितनी होती है आपका पॉइंट छः एक मीटर हो जाती है। इतनी बात याद रखो, ठीक है। दो चार क्वेश्चन और मैं देख लेता हूँ अभी आपको। जैसे खड़गपुर हो जाएगा आपका, जैसे Uttar Pradesh का सबसे पहला या Uttar Pradesh का सबसे बड़ा, यूपी का, पहले यूपी से शुरू करते हैं। यूपी का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म कौन सा है? गोरखपुर, गोरखपुर, ठीक है। तो यूपी का हो चुका है, तो भारत का, भारत का सबसे बड़ा क्या है आपका? हुगली, हुबली, हुबली कर्नाटक। कहाँ पर है हुबली? कर्नाटक, ठीक है। दो क्वेश्चन ये याद रख लेना। फिर एक क्वेश्चन आता है कि सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन जो है, ठीक है, भारत का, भारत का, भारत का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन, ठीक है, भारत का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन वो कौन सा है? खड़गपुर का नाम सुना होगा, महेंद्र सिंह धोनी, खड़गपुर, महेंद्र सिंह धोनी जो टीटी बन के जाता है अनटोल्ड स्टोरी मूवी जो है उसमें, तो वहाँ पर, समझ गया नहीं, वहाँ पर यही मूवी में जो है उसको टीटी जो बन के है दिखाया गया, वो उसी मूवी में दिखाया गया खड़गपुर में ही, ठीक है। भारत में सर्वाधिक प्लेटफॉर्म वाला जो स्टेशन है वो कौन सा है? ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट है। भारत में सर्वाधिक, सर्वाधिक प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म वाला जो स्टेशन है वो कौन सा? हावड़ा, हावड़ा जंक्शन, ठीक है, हावड़ा जंक्शन। और कितने हैं इसमें? छब्बीस हैं, छब्बीस प्लेटफॉर्म है, याद रखना कितने हैं? छब्बीस, ठीक है। Uttar Pradesh में डीजल इंजन निर्माण कहाँ होता है? ठीक है, Uttar Pradesh में, यूपी में डीजल इंजन निर्माण, ठीक है, कहाँ पर होता है? इसे लोकोमोटिव बोलते हैं बनारस में। कहाँ पर बोलते हैं? बनारस में लोकोमोटिव वर्क्स। क्या बोलते हैं? लोकोमेटिक्स वर्क्स, ठीक है, कहाँ पर है ये? बनारस, बनारस। ये चीज़ें याद रखो अपनी बिल्कुल, ठीक है भैया। फिर आगे आता Uttar Pradesh रेलवे संग्रहालय कहाँ पर है? एक ही आगा क्वेश्चन, यूपी रेलवे संग्रहालय, तो बेटा कहाँ पर है ये? आपका हो जाएगा वाराणसी तो हो चुका है, ये हो जाएगा बनारस, बनारस यानी कि वाराणसी, वाराणसी, ठीक है, इतना याद रखना है, ठीक है, यूपी रेलवे संग्रहालय, ठीक है। अगर बात करें रेलवे सुरक्षा आयोग, रेलवे सुरक्षा आयोग, रेलवे सुरक्षा आयोग कहाँ पर है? लखनऊ। कहाँ पर है? लखनऊ, ये याद रखना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यूपी में जो बिजली के ड्राइवर प्रशिक्षण लेते हैं वो कहाँ लेते हैं? गाजियाबाद में लेते हैं, समझ गया नहीं? तो गाजियाबाद में क्या लेते हैं? बिजली, बिजली इंजन, इंजन ड्राइवर, ड्राइवर प्रशिक्षण, प्रशिक्षण कहाँ लेते हैं? वो लेते हैं गाजियाबाद, ठीक है भैया, गाजियाबाद, ये आपको याद करना, नोट कर लो इसको अच्छे से, ठीक है। यानी कि यूपी का सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म जो है वो कौन सा है? गोरखपुर है। भारत का सबसे कौन सा है? हुबली है, ठीक है। भारत का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन जो है वो खड़गपुर है, ठीक है। भारत में सब सर्वाधिक प्लेटफॉर्म वाला कौन सा? हावड़ा जंक्शन है। यूपी में डीजल इंजन वर्क्स जो है, लोकोमोटिव वर्क्स बनारस है, ठीक है। यूपी रेलवे संग्रहालय बनारस में, यानी वाराणसी में है। रेलवे सुरक्षा आयोग जो है आरपीएफ का वो कहाँ? लखनऊ में है। बिजली इंजन ड्राइवर जो है प्रशिक्षण या ट्रेनिंग जो है कहाँ पर होती है? गाजियाबाद में होती है। अब जो एक हमारा टॉपिक है वो है जल परिवहन, तीसरा पार्ट जो है, ठीक है। तीसरा जो टॉपिक है वो कौन सा है? जल परिवहन। क्या है? जल परिवहन। छोटा सा टॉपिक है, इसे यहीं कवर कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि छोटा सा टॉपिक है और कुछ नहीं है। कल कवर सॉरी आज कवर करेंगे इसको कि तीन चार ऐसा मान चलो पाँच छः बातें बताएंगे बस, उसके बाद जो है कल कराएंगे वन संपदा, क्योंकि जल्द से जल्द इसे जो है ना यूपी को ख़त्म करेंगे और उसके बाद जो है यूपी के प्रैक्टिस सेट लगाएंगे, ठीक है। टॉपिक बाई टॉपिक, पहले पहले टॉपिक बाई टॉपिक लगाएंगे और फिर उसके बाद जो है अलग अलग तरीके से लगाएंगे। तो देखिए अभी यूपी में जो है ना, यूपी सॉरी जल परिवहन पूरे देश की बात करते हैं, क्योंकि यूपी में तो एक ही है, एन डब्ल्यू डब्ल्यू वन, प्रयागराज से हल्दिया गंगा नदी पर, ठीक है। 1620 किलोमीटर इसकी लंबाई है। तो मगर इससे पहले जो है मैं आपको बताना चाहता हूँ, देश में देश में कुल जल राष्ट्रीय जलमार्ग, राष्ट्रीय राष्ट्रीय जलमार्ग कितने हैं? अब 111 हैं। अब कितने हो चुके हैं? 111। इनमें से 111 में से घोषित जो हुए वो कितने हुए हैं? वो 106 हुए हैं। घोषित जो हुए हैं वो कितने हुए हैं? 106, ठीक है। घोषित जो हुए हैं 106 हुए हैं, ठीक है। और प्रचलन में जो है, प्रचलन में जो है बेटा वो कितने हैं? वो पाँच हैं, जिनमें से एक जो है प्रचलन में जो है, जिनमें से एक जो है वो यूपी में, यूपी में जो है एक है एन डब्ल्यू डब्ल्यू वन, ठीक है। यानी कि इसे कहते हैं नेशनल वाटर वे। तो कौन सा है? ये वन है। कहाँ से कहाँ तक है ये पता होना चाहिए। तो प्रयागराज से हल्दिया, कहाँ तक है ये? प्रयागराज से हल्दिया, प्रयागराज से हल्दिया तक है। 1620 किलोमीटर इसकी जो है वो लंबाई है, 1620 किलोमीटर इसकी लंबाई है, ठीक है। अगर हम बात करें तो नवंबर 2018 में एक और मैं इंपॉर्टेंट बात लिख देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर एक बात लिख देता हूँ, नवंबर 2018 की, नवंबर 2018 में क्या हुआ था, ठीक है। मोदी जी ने बनारस के समीप जो है, ठीक है, बनारस के समीप, मोदी जी ने बनारस के समीप, बनारस के समीप, ठीक है, बनारस के समीप क्या क्या था? पहला वाटर गेज टर्मिनल, यानी कौन सा? पहला वाटर गेज टर्मिनल, टर्मिनल बनाया, समझ गए नहीं, ये था इंपॉर्टेंट यहाँ से, ठीक है भाई, इतनी याद रखना है, इतना याद रखना है, ठीक है। और एक और इम्पोर्टेंट है अभी जो इम्पोर्टेंट है मोस्ट, दूसरी बात तो क्या है मोस्ट जो है, अब जो है यहाँ पर जो हमारा हल्दिया वाराणसी है, तो इसमें क्या है हमारा हल्दिया वाराणसी, ये पहला ऐसा मतलब जलमार्ग बना है, हल्दिया वाराणसी पहला ऐसा जलमार्ग बना है जहाँ पर जो है नवीनतम पासपोर्ट सिस्टम के द्वारा, यानी किसके द्वारा, पासपोर्ट, पासपोर्ट सिस्टम के द्वारा जो है, पासपोर्ट सिस्टम के द्वारा जो है वो ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट जारी किया जाएगा, ट्रांसपोर्ट, ठीक है, ये मान के चलिए, यानी नवीनतम पासपोर्ट सिस्टम। अब यहाँ पासपोर्ट की ज़रूरत पड़ेगी, बिना पासपोर्ट के यहाँ पर हाँ, काम नहीं होगा, ठीक है। जितना भी ट्रांसपोर्ट हम आवागमन करते हैं वो कब से हो, कब किससे होगा, पासपोर्ट से होगा। और ये कब शुरू किया गया था, वो बारह नवंबर दो हज़ार अट्ठारह को शुरू किया गया था। कब किया गया था, बारह नवंबर, बारह नवंबर दो हज़ार अट्ठारह को। हमें सारी चीज़ें जब पता चलती हैं जब हम एग्ज़ाम देने के लिए जाते हैं, उससे पहले कौन सी घटना घट गई नहीं पता चलता, समझ गए, कौन सी घटना घट गई नहीं पता चलता, ठीक है। अब बात करते हैं एक और मोस्ट क्वेश्चन लिख लो, देश का पहला मल्टी मॉडल टर्मिनल कहाँ पर है, ठीक है, देश का पहला मल्टी मॉडल टर्मिनल वो यहाँ लिख लो, देश का पहला मल्टी मॉडल टर्मिनल, देश का पहला मल्टी मॉडल मॉडल टर्मिनल बनारस में है, बनारस में, ठीक है, कहाँ पर है, बनारस में, याद रखना है, ठीक है, बनारस या बनारसी टर्मिनल जो राहुलपुर में है, ठीक है, कहाँ पर है, राहुलपुर में है, जिसे हम कह सकते हैं वाराणसी, वाराणसी टर्मिनल, ठीक है, कहाँ पर है, राहुल, राहुलपुर में है, ठीक है, बनारस में जगह है। बस इतना याद रखना था, और कुछ याद नहीं रखना जलमार्गों से, ठीक है। संख्या पूछी जा सकती है, ये पूछा सकता, बस इसके सिवा कुछ नहीं, ठीक है दोस्तों। तो ये था आज का यूपी का सेशन। हम आधा घंटे की क्लास लेते हैं, इससे ज़्यादा नहीं लेते, क्योंकि ज़्यादा की आपको कैपेसिटी भी नहीं होती, क्योंकि आधे घंटे की क्लास को आप रिवीजन भी करने में कभी घबराओगे नहीं, बार बार रिवीजन कर सकते हो, ठीक है। बड़ी क्लास को देखते हो आप कलकत्ता जाते हो, और साइकोलॉजी भी यही कहती है कि चालीस मिनट पढ़ो और उसके बाद दस पंद्रह मिनट जो है ना अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स महसूस करो, ठीक है बच्चा। तो ये था हमारा सेशन। ऐसे ही सेशन देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, बेल आइकन ऑन कर देंगे, और कल जो हम मिलते हैं आपको नए टॉपिक के साथ, वन संपदा के साथ, हम आपके सामने जो हूबहू होंगे अपने इसी चैनल पर, इसी समय और इसी प्लेटफॉर्म पर, ठीक है। तो मिलते हैं, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।